Good morning everyone. तो आज हम डिटेल में डिस्कस करेंगे what are bioaccumulation and biomagnification. आप सभी को पता है कि हमारा जो पर्यावरण है, हमारा जो एनवायरनमेंट है, काफ़ी पोल्यूटेड हो चुका है। उसमें हैवी टॉक्सिक सब्सटेंसेस हैं, हैवी टॉक्सिक मेटल्स हैं, जिनको कंज्यूम करने से नुकसान पहुंचता है, एनवायरनमेंट को भी नुकसान पहुंच रहा है। Bioaccumulation एंड Biomagnification के बारे में डिस्कस करने से पहले मैं चाहता हूं कि आपको फूड चेन और फूड वेब की नॉलेज होनी चाहिए। अगर आपको food chain, food web, ecosystem, ecological pyramid की नॉलेज है तो डेफिनेटली आप इस वीडियो के साथ कंटिन्यू कर सकते हैं। लेकिन आपको ecological pyramid, ecosystem, biotic components, abiotic components, इनके बारे में नॉलेज नहीं है तो मैं चाहता हूं कि आप प्लेलिस्ट में जाएं और इन सभी टॉपिक्स को कवर करें, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा कि bioaccumulation और Biomagnification किस तरह से एनवायरनमेंट के पोल्यूशन होने के साथ इंटरलिंक्ड है। तो चलिए हम अपना टॉपिक शुरू करते हैं, bioaccumulation. Bioaccumulation is the gradual accumulation of substances such as pesticides और अदर केमिकल्स इन एन ऑर्गेनिज्म। आप एक छोटा सा एग्जाम्पल देखिए, डेफिनेशन तो आपको डेफिनेटली समझ आई होगी या नहीं आई होगी, आपको समझ में आ जाएगी जब आप ये डायग्राम अच्छे से समझेंगे। मेरे सामने डायग्राम है, उसमें मैंने लिखा है concentration level increase with time, यानी कि bioaccumulation में हम देखते हैं कि हमारे पास एक ही ऑर्गेनिज्म है और एक ही ऑर्गेनिज्म यहाँ पे मैंने फिश को रखा है, मछली है। मछली छोटी है, उसने एक पदार्थ को कंज्यूम कर लिया है, एक सब्सटेंस को उसने कंज्यूम कर लिया है जो कि कंटेमिनेटेड है। अब उसकी बॉडी ने उसको ऑब्जॉर्ब कर लिया है, उसकी बॉडी अब उस पदार्थ को, उस सब्सटेंस को एक्सक्रीट नहीं कर रही है, यानी कि उसको शरीर से बाहर नहीं निकाल रही है। तो अब क्या होगा, जैसे जैसे टाइम होगा, जैसे जैसे मछली की एज बढ़ेगी, उसका जो कंसंट्रेशन लेवल होगा उस सब्सटेंस का, कंटेमिनेटेड सब्सटेंस का, वो बढ़ता जाएगा। देखिए मैंने इसमें साइज़ भी बताया हुआ आपको, मछली का साइज़ पहले छोटा है, जैसे उसकी एज इंक्रीज़ होती है आगे वो फिर और बड़ी होती है, तो उसका जो कंसंट्रेशन लेवल है, यानी कि वो जो टॉक्सिक सब्सटेंस है वो इंक्रीज़ होता जाता है, यानी कि एक ही ऑर्गेनिज्म में हमें ये चीज़ देखने को मिलती है। अब आप अच्छे से डिफरेंस भी समझ जाएंगे bioaccumulation और Biomagnification के बीच में। bioaccumulation को ध्यान से समझिए कि इसमें सिर्फ एक ही ऑर्गेनिज्म होता है जिसके अंदर टॉक्सिक सब्सटेंस होता है और उस टॉक्सिक सब्सटेंस का जो कंसंट्रेशन लेवल होता है वो धीरे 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 इंक्रीज होता जाता है जैसे उस ऑर्गेनिज्म की, उस फिश की एज बढ़ती जाएगी टाइम के साथ। इसलिए मैंने लिखा हुआ है concentration level increase with time, यानी कि एक ही ऑर्गेनिज्म में। I hope so आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। It occurs when an organism absorbs a substance at a rate faster than that at which the substance is lost or eliminated by catabolism and excretion. मैंने अभी डिस्कस किया था कि वो उस सब्सटेंस को ऑब्जॉर्ब कर लेती है, यानी कि वो ऑर्गेनिज्म उस सब्सटेंस को ऑब्जॉर्ब कर लेता है, वो भी फास्टर रेट में, एक्सक्रीट नहीं कर पाती उसकी बॉडी। कैटाबॉलिज्म का क्या काम है, ब्रेक डाउन करना मॉलिक्यूल्स को, वो एक्सक्रीट नहीं कर पाती, उसकी बॉडी ऑब्जॉर्ब कर लेती है उस सब्सटेंस को, जिसकी वजह से वो टाइम के हिसाब से ग्रो करती रहती है।
आगे चलेंगे और भी बहुत अच्छे से आपको कंसंट्रेशन होगी, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। Thus, the longer the biological half-life of a toxic substance, the greater the risk of chronic poisoning, even if environmental levels of the toxin are not very high. तो एक बार अगर किसी ऑर्गेनिज्म की बॉडी में वो सब्सटेंस चला गया तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि एनवायरनमेंट में कितना टॉक्सिक पदार्थ है कितना नहीं है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एक बार अगर ऑर्गेनिज्म की बॉडी में चला गया तो वो तो ग्रो करेगा ही करेगा टाइम के अनुसार। जैसे मान लो आज 10 साल की एज है, जब 30 साल की एज होगी तो उसका कंसंट्रेशन लेवल यानी कि उस सब्सटेंस का कंसंट्रेशन लेवल इंक्रीज होता जाएगा, काफ़ी हाई क्रोनिक पॉइजनिंग हो जाएगी, टॉक्सिक हो जाएगा बहुत ज़्यादा। एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं। When an animal consumes food having DDT residue, DDT आपको पता है क्या है, इंसेक्टिसाइड है, इंसेक्टिसाइड ऐसे उसका इस्तेमाल किया जाता है। The DDT accumulates in the tissue of the animal by a process called bioaccumulation. इसी को ही Bioaccumulation कहते हैं कि जैसे ही कोई ऐसा पदार्थ हमारी बॉडी में चला गया वो धीरे धीरे एक्यूमुलेट होगा, यानी कि उसकी एकाग्रता बढ़ती जाएगी, इकट्ठा होता जाएगा जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाएगा। तो I hope so कि एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो Bioaccumulation है वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं आगे। तो अभी हम बात करते हैं Biomagnification. इससे आपको क्या होगा कि Biomagnification और bioaccumulation के बीच का जो डिफरेंस है वो आपको समझ में आ जाएगा। आप पहले डायग्राम को अच्छी तरह से देखो। मैंने Bioaccumulation में एक ऑर्गेनिज्म की बात की थी, यानी कि मैंने उसमें सिर्फ फिश को लिया था, लेकिन यहाँ पे मैंने बहुत सारे ऑर्गेनिज्म को लिया हुआ है। यहाँ पे प्लांट्स भी शामिल हैं, यहाँ पे आपका डियर भी शामिल है, वॉल्फ भी शामिल है, लाइन भी आपका शामिल है। Biomagnification में क्या होता है कि कंसंट्रेशन लेवल जो होता है वो लोएस्ट ट्रॉफिक लेवल पे कम होता है और हाईएस्ट ट्रॉफिक लेवल पे जिस जगह पे लाइन है वहाँ पे हाई होता है। यानी कि प्लांट्स को अगर डियर कंज्यूम करेगा तो उसका कंसंट्रेशन लेवल यानी कि टॉक्सिक सब्सटेंस का कंसंट्रेशन लेवल इंक्रीज होगा। फिर वॉल्फ जब डियर को खाएगा तो और कंसंट्रेशन लेवल इंक्रीज होगा। लॉइन जब वॉल्फ को खाएगा तो और भी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा कंसंट्रेशन लेवल। इस तरह से इंक्रीज होता है। मैंने लिखा भी है lower concentration as compare to higher trophic level and greater concentration of contaminated substance at a higher trophic level. तो शेर वगैरह हायर ट्रॉफिक लेवल में आते हैं, प्रीडेटर होते हैं ये, तो यहाँ पे हायर कंसंट्रेशन हमें देखने को मिलता है जब ये कंज्यूम करते हैं दूसरे एनिमल्स को। तो प्लांट्स जो हैं वो हमारे प्रोड्यूसर्स हो गए, उसके ऊपर Primary consumer है, उसके ऊपर हमारा secondary consumer है और लाइन जो है वो हमारा tertiary consumer है। तो जैसे जैसे इनका लेवल इंक्रीज होगा कंसंट्रेशन लेवल भी इंक्रीज होता जाएगा डिफरेंट ऑर्गेनिज्म में। ये आपको अब समझ में आ गया होगा कि क्या डिफरेंस है Biomagnification और Bioaccumulation के बीच में। Biomagnification की जब हम डेफिनेशन पढ़ेंगे और ज़्यादा क्लैरिटी आएगी। मैं चाहता हूँ कि आपको टॉपिक में क्लैरिटी आनी चाहिए, फिर बार-बार आपको बुक्स पढ़ने की ज़रूरत ना पड़े। Biomagnification also known as bioamplification Biological magnification is any concentration of toxic such as pesticide in the tissues of the tolerant organism at successively higher level in a food chain. यानी कि हायर लेवल पे फूड चेन में जो हायर लेवल में होते हैं, जैसे लाइन की मैंने बात की, वहाँ पे जो टॉक्सिक सब्सटेंस है उसका लेवल इंक्रीज होता जाता है। आपको पता है हमारे एनवायरनमेंट में बहुत सारे मेटल्स शामिल है, heavy toxic metals such as chromium, copper, nickel, lead, iron, toxic substances हैं जैसे पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड। तो ये धीरे धीरे हायर ट्रॉफिक लेवल पे इंक्रीज होते रहते हैं। These increase can occur as a result of persistence. पहले हम बात करते हैं परसिस्टेंस की, where the substance can not be broken down by the environmental processes. यानी कि जो सब्सटेंस होते हैं, आपको पता है माइक्रोप्लास्टिक हो गए, प्लास्टिक हो गए, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो डिग्रेड नहीं हो पाती, जो बायोडिग्रेडेबल नहीं है, नॉन बायोडिग्रेडेबल है, तो एनवायरनमेंट जो है उनको ब्रेक डाउन नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से ऑर्गेनिज्म उसको कंज्यूम कर लेते हैं और वो जो कंटेमिनेशन होता है वो उनकी बॉडी में इंक्रीज होता रहता है। तो परसिस्टेंस इसका एक रिजल्ट है। फूड चेन एनर्जेटिक्स की हम बात करते हैं, where the substances concentration increases the progressively as it moves up a food chain. Already मैं इस पे बहुत ज़्यादा डिस्कशन कर चुका हूँ। The higher an animal is on the food chain, tertiary consumer such as a lion, the greater the concentration of DDT in their body as a result of a process called biomagnification. ये सारी वही बातें बोली गई हैं जो मैंने अभी आपको बताई। अब हम कॉजेज़ की बात करते हैं कि आखिर एनवायरनमेंट इतना पोल्यूटेड क्यों हो रहा है, इतने जो कंटेमिनेटेड सब्सटेंसेस हैं, मेटल्स हैं, वो कैसे एनवायरनमेंट में इंक्रीज़ हो रहे हैं, जिसकी वजह से ना सिर्फ ह्यूमन बीइंग को, ना सिर्फ इंसान को, बल्कि एनिमल्स को, फ्लोरा फोना सबको नुकसान पहुंच रहा है। सबसे पहले एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स जैसे हम DDT का इस्तेमाल करते हैं एज ए इंसेक्टिसाइड, तो वो शामिल हो जाते हैं एनवायरनमेंट में। फिर जब उसको एनिमल्स कंज्यूम करते हैं तो लीवर ख़राब हो जाता है एनिमल्स का, मतलब कुछ नुकसान हो जाता है, जिसकी वजह से फूड चेन ही डिसरप्ट हो जाती है। उसके बाद प्लास्टिक पोल्यूशन, हम प्लास्टिक का कितना ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। हाल ही में तो प्लास्टिक में गवर्नमेंट ने बैन भी लगा दिया है, तो बैन इसीलिए लगाया है ताकि एनवायरनमेंट को नुकसान ना पहुंचे। हम सिर्फ ह्यूमन की बात नहीं करते, हम चाहते हैं कि पूरी पृथ्वी का भला हो, जिसमें सारे जानवर, पेड़ पौधे शामिल होते हैं। सो प्लास्टिक पोल्यूशन जब चला जाता है वाटर बॉडीज़ में तो नुकसान पहुंचता है मैरीन इकोसिस्टम को। मैरीन इकोसिस्टम में जैसे हमारा जो एक्वेटिक इकोसिस्टम है जिसमें वाटर बॉडीज़ शामिल होती हैं। उसके बाद हम माइनिंग करते हैं, हम ऐसे मिनरल्स निकालने की कोशिश करते हैं जैसे कॉपर वगैरह, तब भी नुकसान पहुंचता है, वो एनवायरनमेंट में शामिल हो जाता है। फिर टॉक्सिक गैसेस और एयर पोल्यूशन जब होता है तो एसिड रेन बन जाती है। एसिड रेन जब वो सॉइल के साथ मिक्स हो जाती है, मर्ज हो जाती है, तो वो प्लांट्स के लिए नुकसानदायक होता है, फिर ओवरऑल पूरे इकोसिस्टम के लिए वो नुकसानदायक होता है। उसके बाद हम इफेक्ट की बात करते हैं कि अगर इस तरह से प्रोसेस चलता रहा तो क्या-क्या होगा। ह्यूमन बीइंग की जो हेल्थ है वो बिगड़ेगी, एक्वेटिक एनिमल्स की हेल्थ बिगड़ेगी, फूड चेन डिसरप्ट हो जाएगी and destruction of coral reef. Coral reef की अगर मैं बात करूँ तो कोरल रीफ ही हमारे जो है वो डिस्ट्रॉय हो रहे हैं, इनका ब्लीचिंग हो रहा है, ये सफ़ेद कलर के हो रहे हैं, अब वो पुराने वाले कोरल रीफ नहीं रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया में एक कोरल रीफ है वो पूरी तरह से सफ़ेद पड़ चुका है।
उसके बाद अगर हम सॉल्यूशंस की बात करते हैं तो हमें सबसे पहले तो एलिमिनेट करना होगा हैवी मेटल्स को, फिर हमें कंटेमिनेटेड जो स्थान हैं उनको भी साफ़ करना होगा, तभी हम बच सकते हैं, नहीं तो ये प्रोसेस चलता रहेगा, इकोसिस्टम खतरे में रहेगा, पृथ्वी खतरे में रहेगी। तो हमारा जो Biomagnification और bioaccumulation का टॉपिक था वो कवर होता है। कल हम नए टॉपिक के साथ आएंगे।